राधे राधे मित्रों, स्वागत है आपके अपने चैनल Gyan Vichar में। प्यारे मित्रों, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। प्यारे मित्रों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि घर में यदि आप कछुआ रखते हैं तो कछुआ रखने के कितने सारे फायदे हैं, उससे हमें क्या लाभ होते हैं, क्या हानियां हैं, इन सभी के बारे में मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो प्यारे मित्रों, आपसे मेरी विनती है कि प्लीज वीडियो को एंड तक जरूर सुनिएगा, देखिएगा और यदि आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज इसको लाइक जरूर करिएगा। देखिए, फेंगशुई और धार्मिक मान्यताओं के अनुसार अपने घर या कार्यस्थल पर कछुआ रखना कई तरह से लाभकारी होता है। कछुआ रखने से परिवार के सदस्यों पर इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। फेंगशुई विज्ञान के अनुसार कछुआ रखने से घर के लोगों की आयु तो लंबी होती है, साथ ही साथ घर में सुख शांति भी बनी रहती है। इसके साथ ही बिजनेस के लिए भी बहुत ज्यादा शुभ रहता है। आपके कार्य के लिए, आपके व्यापार के लिए यदि आप अपने बिजनेस स्थल पर इसको रखते हैं तो ये बहुत ही ज्यादा अच्छा माना जाता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कछुआ रखने के क्या-क्या फायदे होते हैं। देखिए, पौराणिक ग्रंथों में भी कछुए का उल्लेख मिलता है। हिंदू धर्म के अनुसार कछुआ इसलिए भी शुभ और सुख समृद्धि वाला माना जाता है क्योंकि भगवान विष्णु ने स्वयं कच्छप अवतार लिया था, जिसे उनके कूर्म अवतार के नाम से जाना जाता है। भगवान विष्णु ने कछुए का रूप धारण कर क्षीर सागर के समुद्र मंथन के समय मंदराचल पर्वत को अपने कवच पर थामा था। इसलिए अपने व्यापार और घर में सुख समृद्धि बनाए रखने के लिए कछुआ रखना बहुत ही ज्यादा मंगलकारी होता है। कछुआ लंबे समय तक जीवित रहने वाला एक शांत जीव होता है। कछुए की फोटो या फिर अष्टधातु से बने कछुए को भी घर के मंदिर में रखा जा सकता है। कछुए को पानी से भरे पीतल या अष्टधातु के पात्र में रखना चाहिए, ये बहुत ही ज्यादा शुभ रहता है। देखिए, वास्तु के अनुसार उत्तर दिशा शुभ होती है, इसीलिए कछुए का चित्र आपको उत्तर दिशा की तरफ ही लगाना चाहिए यदि आप कछुए का चित्र लगाना चाहते हैं, क्योंकि उत्तर दिशा को लक्ष्मी जी की दिशा भी माना गया है। ऐसा करने से धन लाभ होता है और शत्रुओं का नाश होता है। घर और दुकान के मुख्य द्वार पर कछुआ का चित्र लगाने से व्यापार में धन लाभ और सफलता हासिल होती है। कछुआ धन प्राप्ति का सूचक माना गया है। यदि किसी को धन संबंधी परेशानी हो, उसको क्रिस्टल वाला कछुआ अपने घर में रख लेना चाहिए, बहुत ही ज्यादा ये अच्छा रहता है। फेंगशुई के अनुसार कछुए को कभी भी अपने बेडरूम में नहीं रखना चाहिए। यदि आप अपने बेडरूम में रख रहे हैं तो बेडरूम में नहीं रखना चाहिए। ऐसा क्यों? क्योंकि देखिए, ऐसा करना फेंगशुई के हिसाब से नुकसानदायक हो सकता है, इसका उल्टा प्रभाव पड़ सकता है। कछुए की स्थापना हेतु सर्वोत्तम स्थान घर का ड्राइंग रूम ही है। सबसे जो अच्छा स्थान है वो ड्राइंग रूम माना गया है, इसलिए आप उसे ड्राइंग रूम में रख सकते हैं। कछुए का मुंह घर के अंदर की तरफ होना चाहिए। यदि आप उसका मुंह की दिशा देखना चाहते हो तो उसकी जो मुंह की दिशा है घर के अंदर की तरफ होनी चाहिए, तो वो आपके घर के लिए बहुत अच्छा रहता है और वास्तु दोष के हिसाब से भी बहुत बढ़िया रहता है। कछुए को रखने से घर के सदस्यों की उम्र भी बढ़ती है। जी हाँ, अगर आप कछुआ रख रहे हैं तो वो हमारे घर के सदस्यों की उम्र बढ़ाने के लिए भी बहुत अच्छा रहता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कछुए की आयु कितनी होती है, उसी हिसाब से यदि आप कछुए को घर में रख रहे हो तो घर के सदस्यों की उम्र भी बढ़ती है, क्योंकि कछुआ भी लंबी उम्र का जीव जंतु है। कछुए लंबे समय तक जीता है और सौभाग्य में भी वृद्धि होती है, इसलिए घर या आपका ऑफिस हो वहाँ पर ये लाभदायक माना गया है। कछुआ रखने से घर में शांति बनी रहती है। यदि किसी के परिवार में घर के सदस्यों के बीच लड़ाई झगड़े होते रहते हैं तो घर में दो कछुओं का जोड़ा रखना चाहिए। ऐसा करने से घर के सदस्यों के बीच चल रही अनबन खत्म हो जाएगी और शांति बढ़ेगी। कछुआ घर पर रखने से शांति बनी रहती है, आपसी में प्रेम बढ़ता है। कछुआ रखने से क्लेश और बुरी शक्तियां भी दूर होती हैं। अगर बुरी नजर है या बीमारियां हैं तो उसमें भी ये फलदायक होता है। फेंगशुई विज्ञान कहता है कि कछुए को घर पर रखने से किसी की बुरी नजर नहीं लगती। कछुआ नजर दोष खत्म करता है। साथ ही अगर किसी व्यक्ति का स्वास्थ्य लंबे समय से सही नहीं हो रहा हो तो कछुए को दक्षिण पूर्व दिशा में रखना चाहिए, इससे लाभ होता है। घर में कछुआ रखने से घर का वातावरण शुद्ध और पवित्र बनता है और गंदी बीमारियां भी घर में नहीं प्रवेश करती हैं और जो व्यक्ति अस्वस्थ है वो भी स्वस्थ हो जाता है। कछुआ रखने से सकारात्मक ऊर्जा आती है। आजकल करियर, नौकरी और व्यवसाय में तरक्की पाने के लिए जो भी प्रयासरत लोग हैं उन्हें कछुआ रखना बहुत ही ज्यादा फलदायक रहेगा। जो विद्यार्थी और परीक्षा और प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए पीतल का बना कछुआ सफलता पाने में मददगार होगा। कछुआ से मिलने वाली सकारात्मक ऊर्जा बहुत ही कारगर होती है, इसलिए आप यदि कछुआ रखने की सोच रहे हो तो बिल्कुल आप अपने घर में कछुआ रख सकते हैं। ये बहुत ही ज्यादा सकारात्मक ऊर्जा प्रदान करने वाला होता है। वास्तु और फेंगशुई के अनुसार ऐसा कछुआ जिसकी पीठ पर कछुए के बच्चे भी हों उसे संतान प्राप्ति के लिए खास माना जाता है। जिस घर में संतान ना हो, जो संपत्ति संतान किसे वंश को बढ़ाता हो, उन्हें इस प्रकार का कछुआ अपने घर में रखना चाहिए। जी हाँ, ऐसा कछुआ आप लेकर आए जिसके पीठ पर बच्चे बने हों, बच्चे हों, वो हमारे घर के लिए, हमारे परिवार के लिए बहुत अच्छा रहता है। यदि आपकी संतान नहीं है तो वो संतान के लिए बहुत ही ज्यादा शुभ माना जाता है। तो आप ऐसा कछुआ अपने घर के लिए ला सकते हैं। प्यारे मित्रों, ये मैंने आपको कछुआ के बारे में कुछ उपयोग बताए कि किस तरह से कछुआ लाना चाहिए। कछुआ हमारे घर के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा रहता है। सुख शांति के लिए, सकारात्मक वातावरण के लिए, संतान उत्पत्ति के लिए, अगर घर में गृह क्लेश है उसको दूर करने के लिए जो कछुआ है वो हर तरीके से हमारे लिए लाभकारी होता है। तो प्यारे मित्रों, ये वीडियो कैसी लगी? यदि वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। मैं इसी तरह से आपके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आती रहूंगी। तब तक के लिए नमस्कार।